Hello guys, welcome back to a new video. इस वीडियो के अंदर हम लोग वीकली व्यू के बारे में बात करेंगे, छोटा सा वीडियो रहेगा, टू द पॉइंट बात करेंगे, सिर्फ ELLIOTT WAVES के बारे में बात करेंगे। तो गाइस जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और जो जो इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम लोग टेलीग्राम के अंदर ही डालते हैं। ऑन टॉप ऑफ दैट मैं 10 या 12 स्टॉक्स के चार्ट्स टेलीग्राम चैनल पर ओवर द वीकेंड डालने वाला हूं, तो आप वो बिल्कुल भी मत मिस करना। बड़े बड़े स्टॉक्स जैसे Reliance, H D F C, H D F C bank, ये सारे स्टॉक्स मैं कवर करने वाला हूँ टेलीग्राम चैनल पे, तो जल्दी से जाकर उसको ज्वाइन कर लो। हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं NIFTY के एनालिसिस के साथ। तो गाइस NIFTY के एनालिसिस अगर हम लोग देखें, ओवरऑल हम लोगों ने क्या देखा था कि यहाँ से first, second, third, fourth, fifth wave बनी, राइट। इस फिफ्थ वेव की रिट्रेसमेंट में हम लोगों को ये तीन वेव्स देखने को मिली और it was a flat correction. अब फ्लैट करेक्शन देखने को मिला तो जो सी वेव है, मार्केट ऐसी सिचुएशन पे खड़ा हुआ है कि ये जो सी वेव है इसको करीब 17,000 के आसपास क्लोज आउट होना चाहिए। अब आप यहां पे देखो कि ओवरऑल हमारी जो वेव स्टार्ट हुई थी 15,183 से स्टार्ट हुई, और जो सी वेव है मतलब जो करेक्टिव वेव है, अब ये सोच के देखो कि जिन वेव्स में करेक्शन होना चाहिए मार्केट उन वेव्स में भी ऊपर जा रहा है। तो सी वेव अगर 17,000 के आसपास बनती है तो यहां से फिर जो अगली बड़ी वेव्स बनेंगी, राइट, वो मैं आप लोगों को बता देता हूं वो कैसे बननी चाहिए। यहां से अभी हम लोग ओवरऑल जिन वेव्स के अंदर है वो है ऐसी कुछ, राइट। ये फर्स्ट वेव बन गई, इसके बाद एक सेकंड वेव ये जो नीचे वाली बन रही थी ये यहां पे बन गई। उसके बाद जो ऊपर की वेव बनेगी वो थर्ड वेव बनेगी, ऐसी कुछ, राइट। अब जो ऊपर की वेव बनना स्टार्ट होगी वो ऑब्वियसली यहां से एक नया 1 2 3 4 5 स्ट्रक्चर स्टार्ट होगा, something like this along the lines, ऐसा कुछ एक नया स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट होगा ऑन बिगर टाइम फ्रेम्स। तो हम इसको प्राइमरी रख लेते हैं, ऐसा कुछ हमको यहाँ पे प्राइमरी भी नहीं, आई थिंक प्राइमरी से एक डिग्री छोटा इंटरमीडिएट, ओके। ऐसी पांच वेव्स हमको ऊपर बनती हुई दिखेंगी। अब यहां पर सबसे ज्यादा क्रूशियल चीज है गाइस, ये थर्ड वेव। अगर ये थर्ड वेव फेल नहीं होती है, राइट, थर्ड वेव फेल नहीं होती है तो हमारी जो थर्ड वेव की जो प्रोजेक्शन निकल कर रही है वो 17,870 के आसपास तक निकल कर आ रही है, जो कि अगले 10 से 12 दिन के अंदर देखने को मिल सकता है। अगर ये थर्ड वेव फेल हो जाती है उस केस में हमको क्या देखने को मिलेगा, यहां से फर्स्ट, सेकंड, एक एक्स वेव यहां कहीं पे देखने को मिलेगी, क्योंकि थर्ड वेव फेल हो गई ना, एक एक्स वेव यहां पर देखने को मिलेगी। और उसके बाद हमको या तो double combo something like this, या अगर एक्सटेंडेड करेक्शन हुई तो इसको हटाओ, इसके बाद we will be seeing something like this. तो ये केस हम लोगों को होपफुली ना देखने को मिले। आई थिंक अगर हम लोगों को ये एक्स वेव, एक्स वेव नहीं देखने को मिली तो ओवरऑल मार्केट आपका 17,800, 18,000 भी जा सकता है within a matter of seven to eight trading sessions. अगर हमको जहां भी एक्स वेव देखने को मिल गई वहां से आप समझ लेना मार्केट की उल-, उल्टी गिनती चालू, और वहां से फिर हमको फर्दर अच्छी करेक्शन देखने को मिलेगी। नॉट ओनली सिर्फ करेक्शन, एक अच्छी करेक्शन देखने को मिलेगी, राइट। उस केस में फिर हम 16,600, 500 या मैटर ऑफ फैक्ट अगर double triple Elliott wave combination waves हमको देखने को मिली तो 16,000 तक की भी बातें कर सकते हैं। तो for the time being market is good, अभी जितना चल रहा है आई थिंक हम लोगों, मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बता दिया था कि मंडे को मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ हल्का सा गैप अप, ऊपर मार्केट टिक सकता है, वहां से थोड़ी सी रेंज में रह के हल्की सी करेक्शन देके ओवरऑल मार्केट का स्ट्रक्चर बुलिश रहना चाहिए। फिर जो हमारी नई वेव स्टार्ट होंगी उसके अंदर फर्स्ट सेकंड वेव्स बनेंगी और उसके बाद अगर ये वेव्स कैसे भी कर कर सस्टेन कर जाती हैं, आ, फेल नहीं होती हैं, तो आई थिंक मार्केट बहुत अच्छा अपमूव हम लोगों को दिखा सकता है। ठीक है गाइस, तो आई होप आप लोगों को मेरा व्यू समझ आ गया होगा रिगार्डिंग द एक्स वेव्स और, uh, रिगार्डिंग एवरीथिंग, राइट। अगर आप लोगों को कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में करके मेरे को पूछ सकते हो। टेलीग्राम चैनल बिल्कुल भी ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि सारे मेजर इंपॉर्टेंट अपडेट्स सिर्फ टेलीग्राम पर होते हैं। And guys I think that's pretty much it. So I will see you guys in the next video. तब तक के लिए take care and good bye.